कीवोड का फॉंट स्टाइल कैसे चेंज करें हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का फिर से एक न्यू वीडियो में इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ अभी आप देखेगा तो मेरा जो कीवोड है वो एक नॉर्मल कीवोड आपको देखने को मिलेगा ठीक है चली मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारा कीवोड है एक नॉर्मल कीवोड है और हम चाते हैं इस कीवोड के अंदर हम अपने मन पसंद का कीवोड फॉन्ट चेंज करना लगाना चाते हैं लेकिन हमें पता नहीं है कहां से कर सकते हैं इस वीडियो को ध्यान से दिखिए इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में बताने वाला हूँ तो दोस्तों चली यह वीडियो सुरू करते हैं तो अपने मॉयल के कीवोड का फॉन्ट चेंज करना काफी असान है चली मैं आपको बताता हूँ आप कैसे चेंज कर सकते हैं तो इसको चेंज करने के लिए आपको एक छोटा सा अप्लिकेशन डाउनलोड करना परेगा अप्लिकेशन कौन सा है वो मैं आपको वीडियो का लाश्ट में बता दूँगा तो इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है वीडियो को ध्यान सा देखना है तभी आपके फॉन में लग सकता है तो सबसे पहले मैं फिर से दिखाता हूँ आप देखते हैं एक normal keyword है अब इसके बाद आपको उस application को download कर लेना है और इसको open कर लेना है open करने के बाद आपके सामने application का interface कुछ इस तरीके का मिल जाएगा आपको जैसे की देख सकते हैं यहाँ पर थोड़ा देर आपको loading लेगा loading लेने के बाद कुछ इस तरीके का interface आता है आपको okay वाले option पर क्लिक करना है और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको जो है कुछ नहीं करना है यही option आपको जो है first step complete करना है आपको यहाँ पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर allow का option आ जाता है आपको क्या करना है यह वला application को allow करना है यहाँ पर font keyword दिख रहा है इसको आपको allow करना है okay वाले बटन पर click करना है फिर आपको okay कर देना है पहला step आपका complete होगे आपको यहाँ पर क्या करना है दूसरा step भी complete करना है फिर आपको इस पर click करना है यहाँ पर English, India आपको दिख रहा है ने इसको select करना है फिर यहाँ पर select करने के बाद आपका जो काम है वो complete हो चुका है अब यहाँ पर आपको क्या करना है input type something आपको इस पर click करना है और यहाँ पर आप कुछ भी type करेंगे अब इसके बाद अब यहाँ पर आपका keyword change हो चुका है अब चलिए हम अपना आपको दिखाते हैं अब यहाँ पर हमने keyword open कर लिया है और इस keyword की मदद से आप कहीं भी tapping करेंगे जिस भी font में tapping करेंगे वाई font उधा जाएगा आप दिल से की देख सकते हैं यहाँ पर धेर सारा font मिलता है जिस font में आप tapping करना चाहते हैं वाई font आप इस्तिमाल कर सकते हैं जैसे कि इस font में आपको type करना है तो आप इसका भी इस्तिमाल कर सकते हैं और इस परकार से आप अपने keyword का font change कर सकते हैं वीडियो कैसा लगा? कमेंट में जूर से बताएगा वीडियो को लाइक करना साथ इस चैनल को सब्सकाइब करना ना भूले